गिरते जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि लगातार वहाँ से पत्थर से गिरते जा रहे हैं। काफी भारी संख्या में अभी यहाँ पे जो है पत्थर गिरे हैं पहाड़ों से।
तो कल सुबह एसडीएम साहब आए थे सुबह छः बजे आसपास। कल सुबह भी मशीन लगी हुई थी इसमें थोड़ी देर। मशीन ने काम नहीं किया इसमें। मशीन ने काम क्यों नहीं किया? क्योंकि छोटी मशीन है, वो काम नहीं कर पाती है। अभी बड़ी मशीन आज सुबह छः बजे से आई है।
इसका परमानेंट सॉल्यूशन ऐसा ही हो सकता है, इसकी कहीं दूसरी जगह से सर्वे करनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है, आपने देखा होगा रोड में यहाँ पर आप देख रहे हैं पूरी दरार आई है। अभी इसमें वैकल्पिक व्यवस्थाएं हो रही हैं और ये 500 मीटर की एरिया में ये पूरी रोड आपकी एक बारिश हो जाए ये पूरी रोड गधेरे चले जाएगी। तो इसमें जब तक नए सर्वे कहीं दूसरी जगह से शिफ्ट नहीं किया जाए रोड को, तब तक इसमें ये वैकल्पिक व्यवस्था ही है।
तो फिर
यहाँ से पैदल मार्ग पाँच किलोमीटर ऊपर जा रहे हैं।
हम लोग यहीं फंसे हुए हैं, ऊपर जा भी नहीं पा रहे, हमारा गांव ऊपर हुआ।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का JJN News में और मैं हूं आपके साथ Shilpa Negi. तो आज हम एक बार फिर पहुंच चुके हैं काठगोदाम से तीन किलोमीटर आगे हेड़ा खान की तरफ। जैसा कि हमने अपनी अपनी लास्ट रिपोर्ट में आपको दिखाया था कि यहाँ पे जो है पहाड़ी से लगातार जो सड़कों पे था भारी मात्रा में जो था पत्थर गिर रहे थे, भूस्खलन हो रहा था और उस रिपोर्ट में भी हमने आपको बताया था कि लगातार यहाँ से जो है पहाड़ी से मलबा गिरने का खतरा बना हुआ है। तो वैसा ही कुछ हादसा बीते दिनों हुआ जब पहाड़ी से पहाड़ी का एक बड़ा हिस्सा सड़क पे आके गिर गया और आप देख सकते हैं तस्वीरों में कि जो पहाड़ी का एक बड़ा हिस्सा जो है सड़क पे आके गिर गया और दोनों तरफ की जो आवाजाही है वो पूरी तरीके से बंद हो गई है और काफ़ी मात्रा में जो मलबा है वो सड़क पे आके गिर चुका है। अब इससे दिक्कत यह है कि जो इधर के जो आवाजाही वाले लोग थे, पैदल यात्री, तो जो दूसरे गांव के लोग थे वो उस दूसरी तरफ फंस गए हैं और जो इधर के लोग हैं इधर फंस गए हैं। पिछले जितने दो तीन दिनों से वो इधर आवाजाही नहीं कर पा रहे हैं, वो एक ही स्थान पे फंसे हुए हैं। और हालांकि जब ये भूस्खलन हुआ था उस समय गनीमत ये रही कि इस भूस्खलन में किसी भी तरीके का जान मान का नुकसान नहीं हुआ, लेकिन अगर ऐसे ही चलता रहा तो कोई बड़ा हादसा होने में देर नहीं लगेगी। तो आप देख सकते हैं कि लगातार जो है पहाड़ियों से पत्थर गिरते ही जा रहे हैं, एक हादसे को न्योता दे रहा है ये। आखिर का प्रशासन इसकी ओर ध्यान देगा। लगातार पहाड़ों से जो है मलबा गिर रहा है, पत्थर गिर रहे हैं भारी संख्या में और ये एक लोगों के लिए, लोग जो यहाँ पे सफ़र कर रहे हैं अपनी जान को जोखिम में डालकर सफ़र कर रहे हैं। तो आखिर बात यह है कि प्रशासन कब इस ओर ध्यान देगा, कब इसका जो है एक स्थानीय लोगों को एक पक्की सड़क बना के दी जाएगी। लगातार पहाड़ों से बड़े बड़े बोल्डर जो है, बड़े बड़े पत्थर गिरते जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि लगातार वहाँ से पत्थर से गिरते जा रहे हैं। काफ़ी भारी संख्या में अभी यहाँ पे जो है पत्थर गिरे हैं पहाड़ों से, लगातार गिर रहे हैं। और यही सड़क पे भी देखिए नीचे कि कितना कितनी बड़ी दरार पड़ी हुई है, ऊपर से लगातार जो है बोल्डर गिरे जा रहे हैं, बड़े बड़े पत्थर भारी संख्या में गिर रहे हैं। ये एक जान एक जान मान का नुकसान है ये। और अगर ऐसे ही चलता रहा तो ये पहाड़ी भी जो है सड़क पे गिर सकती है। ये काफ़ी ज़्यादा एक हादसे को न्योता दे रही है। जो यहाँ पे लोग हैं वो अपनी जान को जोखिम में डाल के यहाँ पे जो है आवाजाही कर रहे हैं। देख सकते हैं आप तस्वीरों में साफ कि लगातार पहाड़ों से पत्थर गिर रहे हैं, लगातार पहाड़ों से जो है मलबा गिर रहा है और पत्थर भी जो है वो काफ़ी भारी संख्या में गिर रहे हैं। तो आखिर ये सबसे बड़ा सवाल ये है कि इतना सब कुछ जब हो रहा है तो प्रशासन इसकी ओर ध्यान क्यों नहीं दे रहा? क्या आखिर जब कोई जान मान का या जब कोई बड़ा नुकसान होगा तभी प्रशासन इस ओर ध्यान देगा? अब जाते हैं, यहाँ पे कुछ लोग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि आखिर क्या पूरा ये माजरा है, कब ये जो है भूस्खलन हुआ है और क्या उनके अभी प्रशासन की तरफ से इस ओर कोई कार्रवाई की गई है या नहीं। नमस्कार सर, आपका नाम?
नमस्कार। देवेश बिष्ट।
तो सर पहले तो ये जो भूस्खलन हुआ है काफ़ी भारी संख्या में, मतलब आधी रोड जो है वो पूरी भूस्खलन की चपेट में आने से ख़त्म हो चुकी है। तो ये हुआ कब, ये भूस्खलन हुआ कब है?
ये परसों रात हुआ लगभग सवा दस बजे के आसपास, और हम लोगों ने कल सुबह आकर के देखा तो ये लगभग पूरी रोड जा चुकी थी और हम लोग यहीं फंसे हुए हैं, ऊपर जा भी नहीं पा रहे, हमारा गांव ऊपर हुआ। अब फिलहाल ये देखते हैं कब तक खुलती है, मेरे अंदाजे से हफ्ता भर लगेगा इसमें।
तो इससे पहले भी जैसे स्थिति दिख रही है ना पहाड़ों की, ऐसा लग रहा है कि इससे पहले भी यहाँ पे भूस्खलन हुआ है, तो इससे पहले कुछ ऐसा हुआ है?
हाँ हुआ था, एक महीने पहले हुआ था, लेकिन उस समय क्या हुआ कि इसको सही से इसका सॉल्यूशन नहीं निकाला गया और अभी भी ये कोई काम चल रहा है फ़िलहाल गांव वालों के लिए, हम लोगों के लिए। तो जब तक इसमें नई रोड का सर्वे नहीं होगा तब तक ये ऐसे ही आते रहेगा।
तो अभी मतलब जैसे हम जब हमने अपनी लास्ट रिपोर्ट के लिए भी यहाँ पे आए थे तो हमने देखा कि जो वाहनों की आवाजाही थी वो उस तरफ से भी थी, और अभी जब बीच से पूरी सड़क टूट गई है तो कैसे आवाजाही हो रही है?
नहीं, यहाँ तीन दिन से वहाँ के वाहन वहीं फंसे हुए हैं और यहाँ वाले यहीं फंसे हुए हैं। तो जिन लोगों को अगर ऊपर गांव जाना भी है तो यहाँ से पाँच किलोमीटर पैदल ऊपर जा कर के फिर वो दूसरी गाड़ी ले करके वहाँ से फिर आगे बढ़ रहे हैं।
तो आ, सर जो अभी सिर्फ पैदल अगर वाले से ऊपर से जा रहे हैं, जो पैदल वाले इतना लंबा सफ़र करके जा रहे हैं, तीन से छः किलोमीटर का रास्ता पूरा करके जा रहे हैं, तो वाहन वालों के लिए क्या, जो वाहनों से आवाजाही कर रहे हैं उनके लिए क्या होगा?
नहीं, वो तो जो उधर फंसे हुए हैं वो तो उधर हैं, जो इधर फंसे हुए इधर हैं। यहाँ से पैदल मार्ग पाँच किलोमीटर ऊपर जा रहे हैं और जो अपनी जो राशन है, सामान मैं दिखाऊंगा, दिखाना तो अगर आप देखना चाहे दिखती हैं, सामने वो गाड़ियाँ खड़ी हैं, उन गाड़ियों में हमारे फल सब्जियाँ पड़ी हुई हैं, वो वही हैं। इसका सम, समाधान वैकल्पिक एक मार्ग के लिए व्यवस्था बनाई जा रही है। अब ये परमानेंट नहीं होता है। ये हमारी जो एक हम ये चाह रहे थे कि इसका नया सर्वे होकर नया रोड इसमें बने। अभी फिलहाल वैकल्पिक मार्ग हो रही है, समस्या कई सारी है। एक सौ बीस गाँव का कनेक्शन है इस रोड से, ये रीठा चंपावत तक इस रोड का कनेक्शन है जो पूरी तरह से टूट चुका है। आवाजाही पूर्ण बंद है, जनता को काफ़ी परेशानी है इससे।
तो इससे पहले भी ऐसे कुछ अगर ये सब आ, आपको प्रॉब्लम्स हो रही है, दिक्कतें हो रही है गांव वालों को, जैसे आपने बताया कि एक सौ बीस गाँवों का जो कनेक्शन है वो इस रोड से जुड़ा हुआ है, तो इससे पहले कभी प्रशासन को इस परेशानी से अवगत नहीं कराया?
नहीं, कई बार अवगत करा है इससे। ये पिछले एक महीना पहले भी टूटा था, ये दिख रहा है जैसे आपको। अब उस वक्त इसमें वैकल्पिक मार्ग ही तो कहते थे बनाया गया, लेकिन अभी फिर आपदा, इसको आपदा ही कहेंगे, दैवी आपदा ही कहेंगे इसको, दोबारा हो गया, आपके सामने ही है सभी।
तो अभी ये जैसे जेसीबी से जो मलबा है वो हटाया जा रहा है, तो अभी क्या ये परमानेंट किया जा रहा है या सिर्फ टेम्परेरी की आवाजाही हो सके शुरू?
ये तो फिलहाल वैकल्पिक ये टेम्परेरी हो रहा है। अब हम तो शासन से अब देखें क्या आगे की योजना क्या इनकी बनती शासन प्रशासन की। अभी तो हमें चाह रहे हैं कि एक वैकल्पिक मार्ग बने, जो हमारे लोग फंसे हुए हैं, जो हमारी सब्जियां फंसी हुई हैं, वो बाजार तक पहुँच सके।
तो सर इसके अभी परमानेंट सॉल्यूशन के लिए क्या मतलब प्रशासन से अभी क्या मांगे कि परमानेंट सॉल्यूशन कैसे किया जाए इसका?
इसका परमानेंट सॉल्यूशन ऐसा ही हो सकता है, इसकी कहीं दूसरी जगह से सर्वे करनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है, आपने देखा होगा रोड में यहाँ पर आप देख रहे हैं पूरी दरार आई है। अभी इसमें वैकल्पिक व्यवस्थाएं हो रही है और ये 500 मीटर की एरिया में ये पूरी रोड आपकी एक बारिश हो जाए ये पूरी रोड गधेरे चले जाएगी। तो इसमें जब तक नए सर्वे कहीं दूसरी जगह से शिफ्ट नहीं किया जाए रोड को, तब तक इसमें ये वैकल्पिक व्यवस्था ही है।
तो फिर जैसे कि यहाँ से लगातार पहाड़ों से जो है मलबा गिरता रहता है, इससे पहले भी जब ये मलबा नहीं गिरा था, इससे पहले लगातार जो था पहाड़ों से पत्थर गिर रहे थे, तो आने जाने में कितना रिस्क था, कितना खतरा था?
हाँ। आने जाने में अब बहुत ज़्यादा रिस्क था। अब क्या करते हैं, लोगों को मजबूरी होती है जाने के लिए, तो मजबूरी है ही। अब कोई साग सब्जी के लिए जाता है, कोई शादी का सामान लेने जाता है, तो मजबूरी में क्या करता है आदमी। अब देखिए आप देख रहे हैं हमारी सारी गाड़ियाँ ऊपर कम से कम दो एक किलोमीटर ऊपर रुकी पड़ी हैं। वहाँ से करीब करीब हम ये जंगल के रास्ते मतलब पाँच किलोमीटर का हम पैदल रास्ता नाप के नीचे को हल्द्वानी को आ रहे हैं। अभी इमरजेंसी काम के लिए हमें जाना ही पड़ता है, ज़रूरी जाना पड़ता है।
तो ये जो अभी पहले तो ये बताइए जो जेसीबी आई है ये कब से मतलब कब से इस पे काम करना शुरू किया, कब से मलबा हटाना शुरू हुआ है? मतलब आज सुबह से।
आज सुबह से,
और ये जो हुआ था आज से ही कब हुआ था सर?
परसों रात को।
परसों हुआ। तो परसों सुबह से आज सुबह जो है जेसीबी यहाँ पे पहुंची है।
हाँ।
तो ये जो है अभी वैकल्पिक जो अभी मार्ग बनाया जा रहा है आवाजाही के लिए, कब तक क्या लगता है कब तक ये काम जो होगा पूरा हो जाएगा?
ये अभी इसमें लगभग लगभग एक हफ्ता तो कम से कम मान के चलिए तुम। आप देख रहे हो जितना काट के जा रहा है बंदा ऊपर, उतना ही ऊपर से खिसकता जा रहा है। ये कम से कम इसमें एक हफ्ता लग जाएगा हमारा।
एक हफ्ता इसमें अभी लगेगा।
बिल्कुल बिल्कुल फाइनल है।
तो आ, सर जैसे सड़कों के किनारे जो पैराफिट बने होते हैं सेफ्टी के लिए कि अगर कोई वाहन आता जाता है तो वो खाई में ना गिरे, ताकि जो हादसे होते हैं वो बच जा सके। और दूसरी बात ये कि पहाड़ से लगातार मलबा गिर रहा है, इसमें आ, इससे पहले भी फिर सरकार को इस बात से अवगत नहीं कराया कि सर आने जाने में हमें आवाजाही करने में इतना जान मान का नुकसान है,
हाँ गिर रहा है। कई एक बार अवगत किया गया सरकार को।
तो प्रशासन की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई इसमें?
कोई कार्रवाई नहीं हो रही फिर।
कार्रवाई नहीं। अभी फिर अभी प्रशासन से क्या मांग है?
प्रशासन से हमारी तो यही मांग है कि अलग सर्वे की जाए रोड की, रोड बनवाई जाए जल्दी।
तो प्रशासन की तरफ से अभी कोई ऐसा जो नेता हो गए या प्रशासन के कोई कार्यकर्ता अभी तक यहाँ आए हैं सड़क की सुध-बुध लेने?
अभी तक परसों शाम से अभी तक तो कोई नहीं आया है।
कोई नहीं आया, मतलब देखने भी नहीं आया कि क्या सड़कों का हाल है, क्या हो रहा है।
शायद वो कल सुबह एसडीएम साहब आए थे सुबह छः बजे आसपास। कल सुबह भी मशीन लगी हुई थी इसमें थोड़ी देर, मशीन ने काम नहीं किया इसमें। मशीन ने काम क्यों नहीं किया? क्योंकि छोटी मशीन है, वो काम नहीं कर पाती है। अभी बड़ी मशीन आज सुबह छः बजे से आई है और हम परसों रात से यहाँ पर खड़े हैं दस बजे से। तो हम देख रहे हैं कि हमें तो जल्द से जल्द जितनी जल्दी सुविधा हो सके इतनी जल्दी सुविधा सरकार करवाए, या ये रोड नहीं होती है तो दूसरी जगह से सर्वे करवाए। हमें पब्लिक, इतनी पब्लिक जाएगी कहाँ? तो लोग आधे रास्ते पर ऊपर रुके हुए हैं, आधे लोग नीचे रुके हुए हैं। अब इन लोगों को क्यों आवाजाही के लिए बहुत ही दिक्कत है। किसी को घर की चाय पानी सभी चीज़, मतलब रास्ता हमारा यही है।
अच्छा, तो जैसे आपने बताया कि एसडीएम साहब जो आए थे यहाँ पे देखने आए थे कार्रवाई, तो उनके द्वारा क्या निर्देश दिए गए, कोई कार्रवाई की गई है?
ये ये मैंने नहीं सुना उनका, वो यहाँ पर आए थे लेकिन हम तो गाड़ी में सोए थे तब तक, हम रात हो गई थी, मैं तो रात रात भर सोए नहीं थे। जंगल में हमारे पास तो रहने की कोई व्यवस्था भी नहीं थी, फिर गाड़ी में रहना था।
तो सर वैसे आप रहते कहाँ हैं, मतलब आपका?
हम रहते हैं हड़ाखान से आगे।
अच्छा, तो जब से भूस्खलन हुआ है तब से आप यहीं फंसे हुए हैं?
हम तब से यहीं फंसे हैं। भूस्खलन ज़्यादा नहीं, हम हमसे आने से पाँच मिनट पहले हो चुका है, पाँच मिनट पहले। उसके बाद अगर पाँच मिनट हम क्या पता इसमें आते तो हम भी घुसते, क्या पता।
तो अभी जैसे आपने बताया कि आप तीन दिन से जो है गाड़ी में ही सो रहे हैं, आप अपने घर नहीं जा पा रहे, तो अभी कितनी दिक्कतें हो रही हैं?
अभी बहुत ही समस्या है, घर की समस्या ही है ही है। पराल ले जा रहे हैं तो गाय भैंसों के लिए उनकी समस्या अलग है, कौन घास काटेगा, कौन क्या करेगा, एक अकेला आदमी क्या कर पाएगा। हमारी तो प्रशासन से यही मांग है जल्द से जल्द मतलब रोड को ठीक करे, अगर ये नहीं होती है तो दूसरी जगह से सर्वे कराए। ऊपर से पूरा आने वाला है, अभी आधी रोड ऊपर से मतलब और फंसा हुआ, ये गिरा हुआ है उधर को, हाँ उस साइड को और मतलब बहुत ही ज़मीन फटी हुई है इसकी, क्या पता मतलब ये काटे नीचे से ऊपर से फिर आ जाए ये।
अच्छा, बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो जैसा कि लोगों ने बताया कि जो है अभी तीन दिन पह, अभी जो परसों ही ये हुआ है रात को परसों, और अभी भी पहाड़ों से जो है हम देख रहे हैं कि लगातार पत्थर जो है वो गिरते ही जा रहे हैं पहाड़ों से, तो काफ़ी ज़्यादा जो है एक हादसे की जो है संभावना इसमें बनी हुई है। और आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं कि जेसीबी मशीन लगातार जो है सड़क से इस मलबे को हटाने का काम कर रही है। आप देखना ये है कि अभी तो इस मलबे को काफ़ी ज़्यादा मलबा है, क्योंकि आधी सड़क जो है इस मलबे में धंस चुकी है पूरी तरीके से, जो सड़क है वो ख़त्म हो चुकी है। तो लगातार जो है जेसीबी के द्वारा सड़क से मलबा हटाने का काम किया जा रहा है। अभी देखना यह है कि कब तक ये जो है सड़क से मलबा हटाया जाएगा और कब तक जो स्थानीय लोग जो है वो यहाँ से आवाजाही शुरू कर पाएंगे, क्योंकि पैदल जो लोग हैं वो तो अभी जो ऐसे कि हमने बात की लोगों से, उन्होंने बताया कि छः किलोमीटर के रास्ते से ऊपर से करके वो आवाजाही कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत यह है जिनके वाहन है जो पिछले दो तीन दिनों से यहाँ फंसे हुए हैं वो कैसे आवाजाही करेंगे। जैसे हमने एक स्थानीय लोगों से बात की, उन्होंने कहा कि वो पिछले तीन दिन से जो है अपनी गाड़ी में ही सो रहे हैं, क्योंकि वाहन यहाँ से नहीं जाते और वाहन जाने का और कोई रास्ता इस मार्ग के अलावा और कोई सड़क यहाँ पे नहीं है। तो आखिर इससे पहले भी हमने अपने आपको आपके अपनी रिपोर्ट में बताया थी कि जो आ, सड़क है यहाँ से लगातार मलबा गिरा जा रहा है और कभी भी सड़क पे जो है दुर्घटना की संभावना है। तो बीते दिन दिन पहले ही अभी जो है शनिवार को ये हो गया है। अब देखना ये है कि आखिर प्रशासन कब इस पे कार्रवाई करता है, कब प्रशासन इसकी ओर ध्यान देगा और कब जो एक पक्की सड़क होगी, एक जो परमानेंट समाधान होगा वो स्थानीय लोगों को यहाँ पे मिलेगा। और आखिर अगर ऐसा ही चलता रहा तो कोई बड़ी दुर्घटना होने में देर नहीं लगेगी। तो फिलहाल की इस खास रिपोर्ट में इतना ही। मैं अपनी सहयोगी Nisha Upreti के साथ Shilpa Negi, JJN News Haldwani. नमस्कार।